जैश्री राधे कृष्णा ओन कुक्रेजा चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है हरी अनन्त हरी कथा अनन्ता में आज सुनिए कार्थिक मास माहात्मे कथा अध्याय 24 लिखवाओ से निजदया से सुन्दर भाव बताकर कार्थिक मास 24 वा अध्याय सुनो सुधाकर राजा प्रिथु बोले है मुनिश्रिष्ट आपने तुलसी के इतिहास व्रत माहात्मे के विशय में कहा अब आप कृपाकर मुझे यह बताईए कि कार्थिक मास में क्या और भी देवताओं का पूजन होता है यह भी विस्तार पूर्वक बताईए नारद जी बोले पूर्व काल की बात है सहय परवत पर करवीकर में धर्मदक्त नामक विख्यात कोई धर्मग्य ब्राहमन रहते थे एक दिन कार्थिक मास में भगवान विश्नु के समीप जागन करने के लिये वे भगवान के मंदिर की ओर चले उस समय एक पहर रात बाकी थी भगवान के पूजन की सामगरी साथ लिये जाते हुए ब्राहमन ने मार्ग में देखा कि एक भयंकर राक्षसी आ रही है उसका शरीर नंगा और मास रहित था उसके बड़े-बड़े दात लपक्ती हुई जीब और लाल नेत्र देखकर ब्राहमन भय से थर्रा उठे उनका सारा शरीर कांपने लगा उन्होंने साहस करके पूजा की सामगरी तथा जल से ही उस राक्षसी के उपर प्रहार किया उन्होंने हरिनाम का स्मरण करके तुलसीदल मिश्रित जल से उसको मारा था इसलिए उसका सारा पातक नश्ट हो गया अब उसे अपने पूर्व जन्म के कर्मों के परिनाम स्वरुप प्राप्थ हुई दुर्दशा का स्मरण हो आया उसने ब्राहमन को दंडवत प्रणाम करके इस प्रकार कहा ब्रहमन मैं पूर्व जन्म के कर्मों के फल से इस दशा को पहुँची हूँ अब मुझे किस प्रकार उत्तम गती प्राप्थ होगी धर्मदक्त ने उसे इस प्रकार प्रणाम करते देखकर आश्चर्यचकित होते हुए पूछा किस कर्म के फल से तुम इस दशा को पहुँची हो कहा कि रहने वाली हो तुम्हारा नाम क्या है और आचारव्यवहार कैसा है ये सारी बातें मुझे बताओ उस राक्षसी का नाम कलहा था कलहा बोली ब्रहमन मेरे पूर्व जन्म की बात है सौराश्ट्र नगर में भिक्षु नामक एक ब्रहमन रहते थे मैं उनकी पतनी थी मेरा नाम कलहा था और मैं बड़े करूर स्वभाव की स्त्री थी मैंने वचन से भी कभी अपने पती का भला नहीं किया उन्हें कभी मीठा भोजन नहीं परोसा सदा अपने स्वामी को धोखा ही देती रही मुझे कला विशेश प्रिय था इसलिए मेरे पती का मन मुझसे सदा उद्विग्न रहा करता था अंततो गत्वा उन्होंने दूसरी स्त्री से विवाह करने का निश्चे कर लिया तब मैंने विश्खा कर अपने प्राण त्याग दिये फिर यमराज के दूत आये और मुझे बांध कर पीटते हुए यमलोप में ले गए वहाँ यमराज ने मुझे देखकर चित्रगुप से पूछा चित्रगुप देखो तो सही इसने कैसा कर्म किया है जैसा इसका कर्म हो उसके अनुसार यह शुब या अशुब प्राप्त करे चित्रगुप ने कहा इसका किया हुआ कोई भी शुब कर्म नहीं है यह स्वय मिठाया उडाती थी और अपने स्वामी को उसमें से कुछ भी नहीं देती थी इसने सदा अपने स्वामी से द्वेश किया है इसलिए यह चमगादुरी होकर रहे तथा सदा कलह में ही इसकी प्रवृती रही है इसलिए यह विष्ठा भोजी सुक्री की योनी में रहे जिस बर्तन में भोजन बनाया जाता है उसी में यह सदा अकेली खाया करती थी अत उसके दोश से यह अपनी ही संतान का भान करने वाली बिल्ली हो इसने अपने पती को निमित बनाकर आत्मघात किया है इसलिए यह अत्यंत निंदनी अस्त्री प्रेट के शरीर में भी कुछ काल तक अकेली ही रहे इसे यम्दूतों द्वारा निर्जल प्रदेश में भेज देना चाहिए वहां दीर्ग काल तक यह प्रेट के शरीर में निवास करे उसके बाद यह पापिनी शेश तीन योनियों का भी उप्भोग करेगी कलहा ने कहा विप्रवर मैं वही पापिनी कलहा हूँ इस प्रेट शरीर में आये मुझे पांच सौ वर्ष बीग चुके हैं मैं सदैक भूख प्यास से पीडित रहा करती हूँ एक बनिय के शरीर में प्रवेश करके मैं इस दक्षिन देश में कृष्णा और बेनी के संगम तक आई हूँ जो ही संगम तट पर पहुँची त्यों ही भगवान, शिव और विश्नों के पार्षदों ने मुझे बलपूर्वक बनिय के शरीर से दूर भगा दिया तब से मैं भूख का कष्ट सहन करती हुई इधर उधर घूम रही हूँ इतने में कि आपके उपर मेरी द्रिश्टी पड़ गई आपके हाथ से तुलसी मिश्रित जल का संसर पाकर मेरे सब पाप नश्ट हो गए हैं ग्विजश्रिष्ट अब आप ही कोई उपाय कीजिए बताइए मेरे इस शरीर से और भविश्य में होने वाली भयंकर तीन योनियों से किस प्रकार मुक्थ होंगी कलहा का यह वचन सुनकर धर्मदत उसके पिछले कर्मो और वर्तमान अवस्था को देखकर बहुत दुखी हुआ फिर उसने बहुत सोच विचार करने के बाद कहा धर्मदत जी के कथन की कथा का वर्णन 25 अध्याय में किया गया है